कितनी बार आप लोग Visual Studio Code में अपने करसर को खो देते हैं मेरे सार ऐसा कई बार होता है मैं Line No. 179 में होता हूँ और उसके बाद मैं Line No. 5 पर कहीं जाता हूँ और उसके बाद मैं कहां था Line No. 179 में मुझे मिलता ही नहीं है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोग यूज कर सकते हैं Previous Cursor in Visual Studio Code Visual Studio Code एक फीचर देता है जिसे कि आप लोग Previous Cursor Location को लोकेट कर सकते हैं अगर आप लोग मेरी तरह एक Windows मशीन में है तो आप लोग Alt-Left-Arrow और Alt-Right-Arrow को इस्तमाल करकर आप लोग जाती है में Previous Cursor Location Ctrl-Plus-Mineus से से लोकेट की जाती है और next Cursor Location Ctrl-shift-Minus से लोकेट की जाती है अगर आप लोग Linux में है तो आप लोग Ctrl-Alt-Minus और Ctrl-Shift-Minus कर सकते हैं और सबसे मज़ेगी बात पता है क्या है कि आप लोग इस keyboard shortcut को अपनी settings पर क्लिक करके keyboard shortcuts पर क्लिक करके go forward और go back नाम के shortcuts को override करके change भी कर सकते हैं यह functionality आपको कैसी देखिए ना मेरे लिए तो यह बहुत जाला life saving रहती है